स्वामी जी प्रणाम। एक मित्र ने प्रश्न पूछा है कि भारत में पैदा हुए तीन बड़े धर्मों की शब्दावली में निर्वाण शब्द के अलग-अलग अर्थ क्या हैं और क्यों हैं?
महत्वपूर्ण सवाल है, हमारे देश में तीन बड़े धर्म पैदा हुए, हिंदू धर्म, जैन धर्म, फिर बौद्ध धर्म। तीनों ही धर्मों में इस शब्द का उपयोग किया जाता है निर्वाण, लेकिन थोड़े-थोड़े उनके भावार्थ अलग हैं। गौर से समझिएगा। उपनिषद का ऋषि जब कहता है निर्वाण तो उसका अर्थ है परम आनंद की दशा, मुक्ति की अवस्था। जैन धर्म में जब भगवान महावीर कहते हैं निर्वाण तो उनका अर्थ है निब्बाण। बाण यानी होता है वासना, और निब्बाण शब्द प्राकृत भाषा में जिसको अब हम निर्वाण कहने लगे, उसका अर्थ होता है निर्वासना। भगवान बुद्ध जब इसी शब्द का प्रयोग करते हैं, उनका भावार्थ है जैसे दीपक बुझ जाता है, ऐसे आत्मा बुझ जाती है, खो जाती है। हम पूछते नहीं कि लौ कहाँ गई आकाश में, बस विलीन हो गई, समाप्त हो गई। तो ऊपर ऊपर से देखने में थोड़े भिन्न अर्थ नजर आते हैं, किंतु भीतर से पकड़ेंगे तो एक ही अर्थ है, अहंकार की लौ का बुझ जाना। अहंकार यानी वासना, तो निब्बाण का भी वही अर्थ हो गया। जहां वासनाएं समाप्त, दुष्पूर कामनाएं चली गईं, वहां अहंकार भी गया, और तब जो शेष बचता है वह है परम शांति और परम आनंद की दशा। तो ऊपर ऊपर से अलग-अलग अर्थ हैं, लेकिन भीतर से भावार्थ एक ही है। ठीक है, अगला सवाल। इसको एक उदाहरण से समझ लीजिए। समझो एक आदमी जेल में बंद था कई सालों से, उसे बंधन का एहसास होता था, वहां के अनुशासन, वहां के नियम, जेलर का व्यवहार, वो मजबूर था, बंधन में था, हथकड़ियां पड़ी थी, बेड़ियां पड़ी थी। फिर एक दिन उसकी मुक्ति हो गई, वह जेल से बाहर आ गया। अब उसको मुक्ति का एहसास हो गया, वो अपनी मर्जी से खा सकता है, अपनी मर्जी से पी सकता है, अपनी मर्जी से सोए, अपनी मर्जी से उठे। जेलर अब उसके सिर पे नहीं सवार है, अपनी मर्जी जहां जा, जाना चाहे वहां चला जाए, जिससे मिलना चाहे मिल ले, उसको स्वतंत्रता का एहसास होगा। लेकिन जैसे जैसे समय बीतेगा, यह स्वतंत्रता का एहसास क्रमशः धूमिल पड़ने लगेगा और एक दिन खो जाएगा। हो सकता है कुछ महीनों तक रात सपने में उसको जेल के दृश्य दिखाई दें, लेकिन कुछ महीने बाद या साल भर बाद कि दो साल बाद सपनों से अर्थात अवचेतन मन से भी जेल विदा हो जाएगा। सच पूछो तो अब इसकी सही मुक्ति हुई। तो एक दिन फिजिकल कारागृह से मुक्त हुआ था और ये साल भर बाद, दो साल बाद अब मानसिक वो जो कारागृह साथ में इसके भीतर चल रहा था उससे भी छुटकारा हुआ। लेकिन एक दूसरी बात यह भी समझना, अब मुक्ति का एहसास नहीं होगा। हम जितने लोग यहाँ बैठे प्रश्न उत्तर की इस चर्चा को सुन रहे हैं, शायद इसमें से कोई भी कभी जेल में ना गया हो। क्या आपको कभी मुक्ति का एहसास होता है? मुक्ति का एहसास भी बंधन के कंट्रास्ट में है। हमारी सारी अनुभूतियां विपरीत की पृष्ठभूमि में होती हैं। काले ब्लैक बोर्ड पर सफेद चाक से लिखता है शिक्षक तो दिखाई देता है, यदि सफेद दीवार पर लिखेंगे तो कुछ दिखाई ही नहीं देगा। ठीक ऐसे ही अगर हम पूरी तरह स्वतंत्र हैं तो हमें यह पता ही नहीं चलेगा कि हम स्वतंत्र हैं। एक व्यक्ति अगर पूर्णतः स्वस्थ है उसको स्वास्थ्य का अनुभव नहीं होता, उसे शरीर का ही पता नहीं चलता। फीलिंग ऑफ बॉडीलेसनेस। हाँ, जो बीमार है और फिर बीमारी से रिकवर किया, ठीक हो गया, उसको लगता है कि मैं कितना स्वस्थ हो गया। लेकिन लंबे समय तक जब वह स्वस्थ रहेगा तो स्वास्थ्य भी विस्मृत हो जाएगा। इसलिए सही मुक्ति की परिभाषा यही है कि जब मुक्ति का भी एहसास विदा हो जाए। इसलिए ओशो का यह कहना और अन्य सभी संतों का यह कहना कि मोक्ष या निर्वाण की परम दशा में मुक्ति का और परमानंद का अनुभव भी धीरे-धीरे विलीन हो जाता है। सच पूछो तो वह मैं ही विलीन हो गया जो अनुभव करता था, अनुभव करने वाला ही कोई नहीं बचा।
स्वामी जी, अगला प्रश्न है कि मोक्ष या निर्वाण की परम दशा में मुक्ति का अनुभव भी नहीं होता, ऐसा क्यों?
निश्चित रूप से ये दोनों प्रोसेस, ये दोनों प्रक्रियाएं भिन्न-भिन्न हैं। याद करना तो हम सब जानते हैं, रिमेम्बरिंग, और पुनः जीने का अर्थ है रीलिविंग। दोनों में फर्क हो गया। एक में हम बिल्कुल निष्क्रिय रूप से केवल स्मरण कर रहे हैं कि ऐसा ऐसा हुआ था, और रीलिविंग में हम ऐसे जी रहे हैं मानो वह घटना अभी घट रही हो। हो सकता है आप बैठ के याद करें कि आज से पांच साल पहले फला फला व्यक्ति ने अपमानजनक शब्द बोले थे और उससे मुझे क्रोध आया था। ये रिमेम्बरिंग है। और रिलिविंग का अर्थ है आप विजुअलाइज करें कि वह व्यक्ति अभी अपमानजनक शब्द बोल रहा है और आपके अंदर से क्रोध उबल रहा है, आप आग बबूला हो गए और इस क्रोध को अभिव्यक्ति दें। शायद उस दिन आप नहीं दे पाए थे सामाजिक मर्यादाओं की वजह से, सभ्यता और संस्कृति की वजह से, औपचारिकताओं की वजह से, लेकिन आज तो कोई नहीं है, आप अपने खाली कमरे में हैं।
रीलिविंग। आज उसको पूरा जी लें, उस दिन भी जितना नहीं जी पाए थे क्रोध को, उतना आज आप जी सकते हैं। और साथ-साथ साक्षी भाव से इसको देख भी सकते हैं, इसका अवलोकन कर सकते हैं। उस दिन तो आप इन्वॉल्व हो गए थे, आपने भीतर क्रोध को दबा लिया था, आपकी सारी ऊर्जा दमन में लग गई थी, रिप्रेशन में, क्रोध के अवलोकन में नहीं लग पाई, एक प्रकार की मूर्छा ने घेर लिया था। अब आज क्योंकि आप शांत हैं, कोई वास्तविक क्रोध आपको नहीं है, एक नाटकीय क्रोध जिसको आप जानबूझ के कर रहे हैं, वह ऊपर ऊपर ही रहेगा, आप भीतर से निरुत्तेजना की अवस्था में बने रहेंगे। Inside there is no excitement, और ऊपर ऊपर से आप एक्साइटेड हुए हैं, जैसे कि सचमुच में गुस्सा हो रहे हैं। आप पूरा अभिनय कर सकते हैं, घूसे चला सकते हैं, लातें फटकार सकते हैं, गालियां दे सकते हैं, जो करना हो आप कर सकते हैं। आप किसी का नुकसान नहीं पहुंचा रहे हैं, अपनी भी हानि नहीं कर रहे हैं, क्योंकि दमन के द्वारा हम अपनी हानि करते हैं। जब भी हम कुछ सप्रेशन करते हैं, हमारे भीतर मवाद इकट्ठी हो जाती है। जब हम क्रोध का एक्सप्रेशन करते हैं दूसरे के सामने, तो एक रिएक्शन, फिर एंटी रिएक्शन, फिर रिएक्शन का एक दुष्पूर सिलसिला शुरू हो जाता है जो कहीं खत्म ही नहीं होता। आप क्रोधित होंगे, फिर सामने वाला क्रोधित होगा, फिर आप गुस्से में आएंगे और ज्यादा, फिर वो और ज्यादा गुस्से में आएगा। इससे कुछ मामला सुलझता नहीं। तो ना तो सप्रेशन करने से क्रोध सुलझता है और ना ही एक्सप्रेशन करने से। लेकिन अपने एकांत कक्ष में जब आप अपने क्रोध को पुनः जीते हैं, जैसे कि सचमुच हो रहा है, तब आप उसको उसकी पूर्ण शिखरता पे ले जा सकते हैं, क्योंकि वास्तव में किसी को हानि इससे नहीं पहुंच रही है। घूसा ही क्यों चलाएं, आप अपने शत्रु की गर्दन दबा दें, काल्पनिक शत्रु है, छुरा मार दें, जो करना हो कर दें, काल्पनिक ही है। तब आपका क्रोध पूरी तरह भड़क जाएगा और भीतर एक शांत केंद्र बना रहेगा जो इसका निरीक्षण कर रहा होगा। तो साक्षी भी साथ-साथ मौजूद रहेगा और आप अपने ही इस पागलपन को देख पाएंगे कि मैं यह क्या कर रहा हूं। और एक बार क्रोध को पूरी तरह में जी लें, शायद दोबारा फिर क्रोध ना हो। एक बार अग्नि में हम हाथ डाल लें और जल जाएं और उसका कष्ट पालें, फिर दोबारा हम आग में हाथ डालने तैयार ना होंगे। आगे जब पुनः कोई अपमानजनक शब्द कहेगा, हम भीतर भीतर हंसेंगे। उसकी मौज है, उसकी स्वतंत्रता है, वो चाहे जो कहे, लेकिन हमारी मौज है, हमें क्रोधित होना है कि नहीं होना है। अब दमन नहीं हुआ, हम भीतर जागे हुए हैं, पूरी तरह चैतन्य हैं और शांत हैं, और वह आदमी अपमानजनक शब्द कर रहा है, कह रहा है, निंदा कर रहा है, आलोचना कर रहा है और हम शांत सुन रहे हैं, हमारे भीतर से कोई प्रतिक्रिया ही नहीं आएगी। तो हमने क्रोध का रूपांतरण कर लिया। अब वह ऊर्जा जो क्रोध बनती थी, शायद वह करुणा बन जाए। हमें उस आदमी पर दया आए कि बेचारा कितनी मेहनत कर रहा है बिना काम के, हमको कुछ भी नहीं हो रहा है। इस प्रकार क्रोध का रूपांतरण हो जाता है। तो रिमेम्बरिंग और रिलिविंग, स्मरण करना और पुनः जीना, ये दो अलग-अलग बातें हैं।
स्वामी जी, इतनी बारीकी से हमें समझाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और सभी श्रोताओं का भी तहे दिल से शुक्रिया। निवेदन है कि केवल सुनने या समझने से ही नहीं होगा, प्रयोग करने से ही कुछ बात बनेगी। उसके लिए आप ओशो फ्रैगरैंस के ऑनलाइन और ऑफलाइन प्रोग्रामों से जुड़े रहिए, ताकि जो हम सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, उसे प्रयोग में भी उतार सकें, अपने जीवन को आनंदित बना सकें। आप सभी का सहृदय स्वागत है। धन्यवाद।